श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाओ आते है वो चंदरमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंदरमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो ये दिन आप के लिए खास है जी हाँ आज चंदरमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंदरमा इस दिन आपकी कुणली में दसवे भाव में है ये कर्मभाव है इस दिन मान सनमान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिती और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है लेकिन अन्तता रिजल्ट्स आपके ही पक्ष में रहेंगे दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागय के भरोसे बैठने वाला दिन ये नहीं है तो आप कर्म कीजे कर्म का फल आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने की योग बन रहे है कोई जोकिम बरा फैसला भी ले सकते हैं ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्चने व सारी परिशानिया जो आपको सता रही थी वो नहीं रहेगी सारे काम आसानी से पूरे हो जाएगे सारे पेंडिंग काम पूरे करने के लिए ये समय काफी सही है अगर कोई सरकारे काम कुरुका हुआ है तो उसे जल्द से जल्द पूरा करे सफलता मिलेगी ये दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खोल सकते है बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है मेहनत कर और किसी भी चीज से ना डरे समय आपके साथ हैं। कोई कडवाहट है तो वो दूर करने का ये सही मोका है। विवाहित लोगों को अपने शादी से जुड़े प्रस्ताव अपने माता-पिता के सामने रखने हैं। तो ये समय आपके लिए सही है। दोस्तो इस दिन आपका स्वास्थ अच्छा रहेगा। थोड़ी बहुत कमरदर्थ की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है। स्वास्थे से जुड़ी समस्याए आती भी है तो कोई छोटी मोटी समस्याए आएगी, कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी। तो कुल मिला के स्वास्थे के लिए ये दिन अच्छा ही रहेगा। इस दिन ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए लखी साबित होगा और आठ नमबर इस दिन आपके लिए लखी रह सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।